उत्तराखंड सरकार ने यह तय कर लिया है कि वह उपनल उत्तराखंड पूर्व सैनिक कल्याण निगम लिमिटेड कर्मचारियों को स्थायी नहीं करेगी। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के निर्देशानुसार आयोजित एक उच्च स्तरीय बैठक में यह फैसला लिया गया। नमस्कार दगड़ियों, मैं नलिनी गोसाई, Uttarakhand Ki Nauni स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से अपने इस खास कार्यक्रम यूथे भी सुना। इस संबंध में हुई बैठक में सैनिक कल्याण सचिव दीपेंद्र चौधरी और अन्य वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। न्याय विभाग की सिफारिशों के आधार पर इस बैठक का आयोजन किया गया था। सिफारिश में स्पष्ट कहा गया कि राज्य सरकार उपनल कर्मचारियों को स्थायी करने के नैनीताल हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका दाखिल कर सकती है। 15 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने नैनीताल हाईकोर्ट के 2018 के फैसले को बरकरार रखते हुए राज्य सरकार की विशेष अनुमति याचिका एसएलपी को खारिज कर दिया था, जिसमें उपनल कर्मचारियों को स्थायी करने के आदेश के खिलाफ अपील की गई थी। हाईकोर्ट ने 2018 में आदेश दिया था कि 10 साल से अधिक समय से काम कर रहे उपनल कर्मचारियों को नियमित किया जाए। इस फैसले के बाद राज्य के लगभग पच्चीस हजार उपनल कर्मचारियों की उम्मीदें बढ़ गई थी, क्योंकि उन्हें लगा था कि अब उन्हें स्थायी नौकरी मिल जाएगी। हालाँकि राज्य सरकार के लिए मामला जटिल हो गया। केवल पाँच से छह सौ करोड़ रुपए के वित्तीय बोझ का सवाल नहीं था, बल्कि सरकार की भर्ती प्रक्रिया और नीतियों पर भी सवाल उठ सकते थे। सरकार के सामने यह चुनौती थी कि यदि उपनल कर्मचारियों को स्थायी किया जाता है तो उन बेरोजगार युवाओं का क्या होगा जो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परीक्षाओं के जरिए सरकारी नौकरियों की उम्मीद लगाए बैठे हैं। इन सभी बिंदुओं पर विचार करते हुए सरकार ने पुनर्विचार याचिका दाखिल करने का निर्णय लिया। बैठक के बाद सैनिक कल्याण सचिव दीपेंद्र चौधरी ने ब्रिगेडियर जेएनएस बिष्ट को यह जानकारी दी कि राज्य सरकार उपनल कर्मचारियों के मामले में सुप्रीम कोर्ट में पुनर्विचार याचिका दाखिल करेगी। 15 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद उपनल कर्मचारियों में खुशी की लहर थी। कई जगह मिठाइयां भी बांटी गई, लेकिन अब सरकार का यह निर्णय उनके लिए एक झटका साबित हो सकता है। इस मुद्दे पर उत्तराखंड बेरोजगार संघ, जो बेरोजगार युवाओं के हक की आवाज उठाता रहा है, इनका रुख स्पष्ट नहीं है। संघ के अध्यक्ष बॉबी पंवार संविदा कर्मियों को स्थायी किए जाने का विरोध कर चुके हैं। ऐसे में यह देखा जाना बाकी है कि यह उपनल कर्मचारियों के स्थायीकरण के मुद्दे पर क्या रुख अपनाते हैं। हालाँकि इस संबंध में जब Uttarakhand Ki Nauni ने बॉबी पंवार से कॉल पर बात की तो उनका कहना था कि सब कुछ नियम से ही होना चाहिए और जल्द वे इस मामले में पत्रकार वार्ता कर अपना रुख सबके सामने रखेंगे। आपको बता दें कि प्रदेश में इस समय उपनल के माध्यम से विभिन्न विभागों में करीब पच्चीस हजार से अधिक कर्मचारी तैनात हैं, जो चतुर्थ श्रेणी से लेकर प्रथम श्रेणी तक के रिक्त पदों पर सेवाएं दे रहे हैं। सरकार ने उनके लिए वेतनमान निर्धारित किया है जो उपनल के माध्यम से दिया जाता है। उपनल की स्थापना वर्ष 2004 में की गई थी और तभी से इसके माध्यम से सरकारी विभागों में कर्मचारियों की तैनाती शुरू की गई थी। अब यह देखना महत्वपूर्ण होगा कि राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट में किन तथ्यों के साथ अपनी बात रखती है और सुप्रीम कोर्ट इसका किस प्रकार से संज्ञान लेता है। आप किस पक्ष में हैं, क्या ये नियमितीकरण हो जाना चाहिए या नहीं होना चाहिए, हमको कमेंट करके जरूर बताएँ। हालाँकि ये कर्मचारी तो सरकार से साफ कह रहे हैं कि यूथे भी सुना सरकार, यानी कि इनको भी सुनिए सरकार।
बाकी जल्द मिलते हैं अपनी अगली वीडियो के साथ, अपने अगले मुद्दे के साथ। तब तक नमस्कार दगड़ियों।